नमस्कार, मैं रहुल भोच, स्वागत करता हूँ आपका फीफा फूज में बिग बॉज बोले तो फीफा फूज घर में सबसे ज्यादा परसनल अटैक्स किस पर होते हैं? घर में सबसे ज्यादा परसनल अटैक्स दोस्तो एजास खान के उपर होते हैं और मैं यहाँ पर इस वीडियो को बनाने के पीछी यह उदेश है कि मैं आपको प्रूफ के साथ सारी बाते बता सको तो चलिए, without wasting any single time, let's begin दोस्तों हमने देखा है कि किस तरीके से day 1 से ही निकी तंबोली ने एजास खान के ओपर personal attacks करने शुरू कर दिये थे सबको पता है, blue eye boy रह चुके हैं एजास खान, अगर टीवी जगत की बात करें तो एक तक कपूर के one of the favorite रह चुके हैं एजास खान और अगर बात करी जाए दोस्तों तो उन पर personal attacks back to back होते हैं निकी तंबोली ने क्या मुद्दा उठाया था एजास खान के ओपर, अभी वो एक बार नहीं दो-तीन बार उठा चुकी है कि आप जब पहले दिन आये थे घर पे, आपने toilet का इस्तिमाल किया था और वो जो seat है, pot है उसमें छीटे थे जो बहुत ही ज़्यादा embarrassing है, बहुत ही ज़्यादा खटिया बात है दोस्तों और निकी तंबोली वो एक बार नहीं वो बार बार ये बात बोलती है in fact, सलमान खान के सामने वो बात बोली है उसने, जो कि बहुत ही ज़्यादा दोस्तों, demeaning है, degrading है तो yes, ये है पहला idea दूसरा एजादा खान के ओपर ये आरोप लगता है, जो कि बहुत जादा personal है कि इसके मूँ से बदबू आती है, वो कोई भी हो यहाँ पर जान ले लीजे, निकी ले लीजे, राहू ले लीजे या फिर अगर बात करें दोस्तों, तो कविता कौशिक ले लीजे कविता कौशिक, recent की लड़ाई में क्या बोलती है अरे जाना निकल, वैसी ही तेरे मुँ से बदबू आती है, बदबू आती है करके इस तरीके से उनकी personal, मतलब एक तरीके से ले लीजे हाईजीन फैक्टर पे सवाल उठा रहे हैं ये लोग, कि एजास खान के मुझ से बदबू आती है और वही अगर राखुल सिंक में थूके, उल्ला करके थूके और उसकी दाड़ी से बात पानी गिरे हाँ भड़कते हैं, लेकिन वो गंदी गालिया नहीं देते हैं, बल्कि लड़की सामने वाली देकर चली जाती है चाहे हो पवितर पुनिया हो, या फिर ये कविता कौशिक क्यों ना हो एजास खान के उपर, back to back दोस्तों, personal bar हुए है और अगर सबसे लास बात मैं आपको बता दू, तो सबसे जादा हाता पाई भी उनके उपर हुई है चाहे हो पवितर पुनिया की हो, या फिर कविता कौशिक की हो कैसे हम भूल सकते हैं कि पवितर पुनिया ने ऐसे, आरे तु जाए यहां से इस तरीके से करके उनको हाथ मारा था जो आज रात के देखेंगे वो यही देखेंगे की किस तरीकी से कविता कौशिक भी हाथ चला रही है, और उसी चीज़ड़ को लेकर अजास्अच आवाज उठा रहे है अब देखते हैं Big Boss इस पर कोई भी action लेते है या नहीं दोस्तों लेकिन ये बहुत सदर ज़रूरी है important बात है कि एजास खान पर personal attacks होते हैं सबसे ज्यादा vulnerable जो contestant, contenders बना दिया है दोस्तों वो एजास खान को बना दिया है और इसी वज़े से दोस्तों एजास खान को weekend के वा दूद का दूद पानी का पानी हो जाता है आपको क्या है रगता क्या आपको भी लगता है वाकई में अजास खान के उपर personal attack होते हैं जो कि personal hygiene factor से लेकर उसको मारना से लेकर गाईयां देने से लेकर यह सब है तो comment section में लिख दीजे बिंदास लिख दीजे जरूरी है अभी